तो आज हम लोग पढ़ रहे हैं टोटल expenditure मेथड। इसके अंदर क्या होता है, ये मेथड पूरी तरह से बेस्ड है एक्सपेंडिचर्स पे, यानी कि हम कितना खर्चा करते हैं उसके ऊपर बेस्ड है, यानी कि जितना भी हम खर्चा करते हैं उसके ऊपर से हमने elasticity of demand निकालना पड़ता है। अभी तक हमने जो भी पढ़ा था, हमने ग्राफिकल मेथड पढ़ा हुआ था, हमने इससे पहले ग्राफिकल मेथड पढ़ा था। तो ये जो है ये नेक्स्ट है टोटल expenditure मेथड। इसमें टोटल expenditure मेथड निकालने का जो फॉर्मूला है वो नॉर्मल सा है, कमोडिटी प्राइस को आपने मल्टीप्लाई करना है कमोडिटी डिमांड से, तो आपका टोटल एक्सपेंडिचर निकल के आ जाएगा। इसी से हम लोग फर्दर टोटल expenditure मेथड के अंदर प्राइस elasticity निकालेंगे। इसके अंदर जो प्राइस elasticity निकालते हैं वो सिर्फ तीन डिग्रीज़ में ही कैलकुलेट करते हैं। इससे पहले हमने छः डिग्रीज, पाँच डिग्रीज ऑलरेडी पढ़ रखी है, तो इसके अंदर सिर्फ थ्री डिग्रीज हमने ही पढ़नी है। पहला है इक्वल टू यूनिट elasticity और दूसरा है ग्रेटर देन यूनिट elasticity और तीसरा है लेस देन यूनिट elasticity. तो तीन ही हमने इसमें डिग्रीज पढ़नी है। तो आइए शुरू करते हैं। तो पहला है आपका equal to unit elasticity demand. इसके अंदर क्या होता है, अगर आपका टोटल एक्सपेंडिचर्स रिमेन्ड इसमें कांस्टेंट रहता है, चाहे आपका प्राइस बढ़े या घटे, यानी कि एक्सपेंडिचर्स में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आइए इसको एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे को प्राइस जो है आपका दस रुपये है, जिसमें क्वांटिटी नौ खरीद रहे हैं, लेकिन एक्सपेंडिचर्स हम लोग नब्बे रुपये का कर रहे हैं। वैसे ही नौ रुपये होने पे हमने क्वांटिटी को बढ़ा दिया, लेकिन एक्सपेंडिचर्स हम लोग कांस्टेंट ही रख रहे हैं, नाइन्टी ही कर रहे हैं। In this case price elasticity of demand is unitary elastic, यानी कि ई डी इक्वल्स टू जो होगा वो होगा equals to one. I hope that कि आपको समझ में आ गया होगा। दूसरा है हमारा ग्रेटर देन यूनिट elasticity. इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर टोटल एक्सपेंडिचर्स अगर बढ़ेंगे, अगर आपका प्राइस जो होगा कम होगा, यानी कि अगर आप प्राइस कम रखेंगे तो एक्सपेंडिचर्स को इंक्रीज़ करेंगे, और उसी का उल्टा एक्सपेंडिचर्स को घटाएंगे अगर आपका प्राइस बढ़ेगा तो। आइए इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पाँच रुपये के उस पर हमने दस क्वांटिटी ली है, जिस पे पचास का एक्सपेंडिचर्स किया है। यहाँ पे हमने एक्सपेंडिचर्स को बढ़ाया है अगर प्राइस कम हो गया है तो। In that condition E D greater than one होगा। तीसरा है हमारा लेस देन यूनिट elasticity. इसके अंदर उल्टा होता है, अगर एक्सपेंडिचर्स डिक्रीज अगर हम कर रहे हैं वो इस कारण से कर रहे होंगे कि प्राइस में डिक्रीमेंट हो रहा है। एक्सपेंडिचर्स हम इंक्रीज़ कर रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, प्राइस में भी इंक्रीज़ हो रहा है। प्राइस में इंक्रीज़ की वजह से हम एक्सपेंडिचर्स को इंक्रीज़ करते हैं। आइए इसको एग्जाम्पल के थ्रू समझें।
देख सकते हैं आप, पाँच रुपये के टाइम पे हमने दस क्वांटिटी खरीदी है, पचास का एक्सपेंडिचर किया हुआ है। प्राइस जैसे ही घटा आप क्वांटिटी ज़रूर बढ़ाएँगे, लेकिन एक्सपेंडिचर्स आप खर्चे फिर भी आप कम करना की कोशिश करेंगे। तो इन that condition आप इसको कहेंगे लेस देन यूनिट इलास्टिसिटी, यानी कि आपका जो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है वो वन से कम होगा। देखते हैं उसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन कैसा है। देख सकते हैं हमने यहाँ पे वाई एक्सिस पे प्राइस रखा हुआ है और एक्स एक्सिस पे टोटल एक्सपेंडिचर्स रखे हुए हैं। तो किस तरह का इसका ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन होता है उसको एक बार देख लें। इस तरह से आप इसको रिप्रेजेंट करेंगे, जैसे ए से बी एक कर्व है और बी से सी और सी से टी ई हमने यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है। एक एक करके इसको समझते हैं। पहले हम बी सी लाइन को देख लेते हैं कि बी सी लाइन पे क्या चीज़ था और कैसे था। जैसे कि सबसे पहले हमने पढ़ा था <clears throat> जिसमें E D equals to one था, जिस पे आपकी जो एक्सपेंडिचर्स है उसको हम लोग ना बढ़ा रहे थे ना घटा रहे थे। प्राइस आपका कम हुआ पर हमने एक्सपेंडिचर्स को कांस्टेंट रखा। तो आप देख सकते हैं प्राइस हमारा कम हुआ ज़रूर, लेकिन हमने एक्सपेंडिचर्स को कांस्टेंट रखा। तो इस कंडीशन को हम लोग क्या कहेंगे, E D equals to one, जहाँ पे आपके एक्सपेंडिचर्स जो हैं वो कांस्टेंट हैं। इसको बोलेंगे हम लोग यूनिटरी इलास्टिक, जहाँ पे E D equals to one आएगा। I hope कि आपको ये फिगर समझ में आ गया होगा, बी सी लाइन। दूसरा देखते हैं सी से टी ई वाली कर्व लाइन क्या कहती है। पहले प्राइस जो है वो पी सिक्स पे था और फिर प्राइस कम हो गया, तो उससे क्या हुआ, उससे हमने एक्सपेंडिचर्स को इंक्रीज़ किया था। प्राइस के घटने की वजह से एक्सपेंडिचर्स को इंक्रीज़ किया था। तो इस कंडीशन पे हम लोग क्या कहते हैं कि ईडी जो होगा, जो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड है, वो ग्रेटर देन वन होगी, यूनिटरी से बड़ा, ग्रेटर देन यूनिटरी, है ना। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्सपेंडिचर्स बढ़ रहे हैं, किस वजह से, प्राइस में डिक्रीमेंट की वजह से। तो इसको बोलेंगे elasticity of demand is greater than one, है ना। I hope कि आपको ये वाला पॉइंट भी क्लियर हो गया होगा।
नेक्स्ट आते हैं ए भी कर्व में, <clears throat> जिसमें of course E D smaller than one आएगा। अब देखिए प्राइस हमने पी टू लिया है, जिसमें एम टू वो एक्सपेंडिचर कर रहे हैं। प्राइस में डिक्रीमेंट की वजह से उन्होंने एक्सपेंडिचर्स में भी कमी कर दी, तो इसको क्या बोलेंगे? इसको हम लोग बोलेंगे लेस देन यूनिटरी, यानी कि वन से छोटा है ना। तो इसमें क्या आएगा? E D smaller than one, है ना। तो ये आपको क्लैरिफाई हो गया होगा कि प्राइस में डिक्रीमेंट के साथ में हमने एक्सपेंडिचर्स को भी कम किया है। I hope कि आपको सारे पॉइंट क्लियर हो गए होंगे, ग्राफ क्लियर हो गया होगा। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए <clears throat> thank you.